तो देख रहे हो ना, जनवरी की शीतलहर वाली ठंड चल रही है। अब इतनी ठंड में एक्सरसाइज का नाम तो बिल्कुल मत लेना। सुबह इतनी लेट से होती है कि उठते ही लगता है कि यार कितना टाइम निकल गया और किचन में लग जाते हैं। किचन का काम खत्म खत्म करते तो एक्सरसाइज का टाइम भी खत्म हो जाता है। तो इसीलिए आज मैं आपके लिए पाँच इजी एक्सरसाइज लेकर आई हूँ जो आपको अपने बेड पर लेटकर रजाई ओढ़ कर ही करना है। अब इससे आसान तरीका क्या हो सकता है, तो इसीलिए ना मत कीजिएगा और ये पाँच एक्सरसाइज डेली फॉलो करते रहिएगा। आपका पेट, थाई का मोटापा, इसके साथ ही अगर आपके आर्म पे फैट ज्यादा है, ब्रेस्ट फैट ज्यादा है, फेस पर फैट है ना, वो सारा फैट आपका चला जाएगा। यानी सर्दियों में भी आप अपना वजन घटाते रहेंगे। और एक्सरसाइज करना आप जानते ही हैं कितना ज्यादा जरूरी है। और इस ठंडी के मौसम में गर्मा गर्म चाय, पकोड़े, समोसे, स्पेशली पराठे और गाजर का हलवा के बिना तो हम रह ही नहीं पाते। और दिक्कत तब हो जाती है जब कोई पराठे ला ला कर देता रहे गर्मा गर्म और खाते खाते हम क्वांटिटी भूल जाते हैं। और क्योंकि सर्दियों के मौसम में हमारा डाइजेशन भी फास्ट होता है तो खाना जल्दी डाइजेस्ट होता है, हमेशा कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ खाते रहने का मन करता है और हम खुद को रोक नहीं पाते। दूसरी दिक्कत, इतने सारे कपड़े पहने होते हैं कि पता ही नहीं चलता कि शरीर में चर्बी बढ़ रही है कि नहीं। और एकदम से जब गर्मियों का मौसम आता है और हम टी शर्ट पैंट पे आते हैं ना, तब लगता है कि अरे भाई हमने तो यहाँ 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 हर जगह से चर्बी बढ़ा रखी है। और फिर इतने सारे वेट को वापस से मेंटेन करना, वेट कम करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाता है। इसलिए मेरी मानिए अपने रजाई में बैठे बैठे ये पांच एक्सरसाइज करते रहिए और इन सर्दियों में भी अपना वजन और अपना बेली फैट घटाते रहिए। बस एक चीज का ध्यान रखिएगा कि जो भी चीजें आप खाते हैं खाते रहिए। सर्दियों के मौसम में भी कोई परहेज करने की जरूरत नहीं है, लेकिन क्वांटिटी का जरा सा ध्यान जरूर रखिएगा। ओवर खाएंगे ना तो उससे आपका वेट गेन होगा ही। तो चलिए अब हम आज की ये पांच इजी एक्सरसाइज को देख लेते हैं कैसे आपको फॉलो करना है। हेलो एवरीवन, मैं हूं Shweta Singh, certified nutritionist and your fitness coach. Welcome back to my channel.
तो सबसे पहली एक्सरसाइज में इस तरह से एक हाथ Side में रखना है, दूसरे हाथ को सर के ऊपर लेकर जाना है। ये इस तरह से आपको एक बार राइट Side से करना है और फिर लेफ्ट Side से करना है। कंटिन्यूसली इसमें आपको सांस लेते रहना है, छोड़ते रहना है और कितनी देर फॉलो करना है तो एक मिनट। मोबाइल सामने रख लीजिए और टाइम देखते हुए एक मिनट तक आप इसको फॉलो कर लीजिए। बहुत ही आसान सी एक्टिविटी है। आराम से रज़ाई आप अपने पैर के ऊपर रख सकते हैं ठंड लग रही है तो, और इस तरह से अपनी अपर बॉडी को मूव करते रहिए। एंड बिलीव मी, आपको बहुत ही अच्छा फील होगा इन पांच एक्सरसाइज से जो आज मैं आपको बताने वाली हूँ। ना सिर्फ आपके वज़न, आपके पेट के मोटापे को कम करेगा, बल्कि आप बहुत ही अच्छा फील करोगे। आपको ठंड लगना भी कम हो जाएगी, क्योंकि एक्सरसाइज करने से हमारी बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन फास्ट होने लगता है, जिससे ठंड कम लगती है। दूसरी एक्सरसाइज में आपको एक पैर को ऐसे ही फोल्ड रखना है, दूसरे पैर को खोल लेना है, दोनों हाथ को आपस में जोड़ लीजिए और इस तरह से अपनी बॉडी को झुकाना है। ऊपर जाइए, सांस लेना है, नीचे आएंगे, सांस छोड़ना है। मतलब कि जब एफर्ट लगा रहे हैं तो सांस हम छोड़ रहे हैं, जब रिलैक्स जा रहे हैं ऊपर तो सांस ले रहे हैं। इसी तरह से इसको भी फॉलो कर लीजिए आप एक मिनट तक।
काउंट करके आप इसको थर्टी टाइम्स कीजिए राइट लेग से, फिर थर्टी टाइम लेफ्ट लेग से, एक मिनट हो जाएगा। फिर पंद्रह सेकेंड का आप रेस्ट लेके वापस से एक मिनट कर लीजिए, यानी दो मिनट आपको सभी एक्सरसाइज को परफॉर्म करना है। तो ये जितनी भी एक्सरसाइज हैं इसको हर कोई फॉलो कर सकता है। अगर आप बिगिनर हैं या फिर बुज़ुर्ग हैं, ज़्यादा उछल कूद नहीं कर सकते हैं, या फिर जो प्रेग्नेंट वुमेन होती हैं जिनका कहते हैं कि डिलीवरी के बाद अगर ऑपरेशन से बच्चा हुआ है, तो उन लोगों के लिए भी आज की एक्सरसाइज बहुत कारगर होने वाली है। मतलब सब कोई इसको फॉलो कर सकता है। दो मिनट करना है सभी एक्सरसाइज को और एक महीने में ही आप गज़ब का चेंज देखेंगे अपनी बॉडी में। तो चलिए अब हम दूसरे पैर से करते हैं। तो अपोजिट Side से भी इसी तरह से राइट लेग को ओपन किया, दोनों हाथ को आपस में ज्वाइंट कर लें और इस तरह से अपने सर को झुकाना है। एक्सरसाइज करने से आपके बॉडी के मसल्स फ्री हो जाते हैं। ये एक्सरसाइज आपके बेली के साथ साथ आपके थाई के मसल्स पे भी बहुत अच्छा वर्क करती है, आपके आर्म फैट को भी कम करने में हेल्प करती है। आपका मूड भी बहुत अच्छा रहता है अगर आप रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं तो। तो इसीलिए सर्दियों का मौसम है, कैसे बाहर निकले, कैसे एक्सरसाइज करें, ये सारे बहाने छोड़िए और रास्ता ढूंढिए कि कैसे आप अपनी मंजिल तक पहुंच सकते हैं और इन सर्दियों में भी अपना वज़न घटा सकते हैं। मुझे पता है कि चाय, पकोड़े, समोसे, पराठे से तो दूरी बनाना बहुत मुश्किल होता है सर्दियों के मौसम में, लेकिन अगर आप अपने खाने पर थोड़ा सा कंट्रोल रखेंगे और आज की बताई मेरी ये पांच एक्सरसाइज को फॉलो करते रहेंगे ना, तो सर्दियों में भी आप बहुत ही आसानी से महीने में पाँच किलो तक वज़न कम कर सकते हैं। अब नेक्स्ट एक्सरसाइज पर जाने से पहले अगर आपके आर्म में पेन होने लगा है एक्सरसाइज के बाद, तो आप इस तरह से अपने आर्म को स्ट्रेच कर लीजिए। बहुत ही जल्दी आपके आर्म के मसल्स रिलैक्स हो जाएंगे और इस तरह से इस तरह से अपनी बॉडी को हिलाइए ताकि आपकी मसल्स फ्री हो जाएं। अब चलते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज पर। दोनों पैर को इस तरह से खोल के रखना है, हाथ ऊपर और नीचे झुकते हुए अपने लेग को इस तरह से टच करना है, इस तरह से आपको झुकना है। अब मुझे पता है कि जिन लोगों का वज़न ज़्यादा है, पेट ज़्यादा निकला हुआ है, उनको इस तरह से झुकने में दिक्कत आ रही होगी, तो उन लोगों को कैसे करना है, इस तरह से दोनों हाथ को सीधा रखिए और जितना आप आगे जा सकते हैं उतना आगे जाने की कोशिश कीजिए। अगर आप थोड़ा जा पाते, इतना ही जा पा रहे हो ना, तो इतना ही जाओ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। धीरे धीरे करते करते आपकी बॉडी फ्लेक्सिबल होने लगेगी और जैसे जैसे आपकी पेट की चर्बी कम होने लगेंगी ना, आप बहुत ही आसानी से इस एक्सरसाइज को करने लग जाओगे। तो इसलिए बस हार नहीं मानना है, करते रहिए, धीरे धीरे इंप्रूवमेंट होती है। दो दिन, चार दिन, पाँच दिन आप करेंगे तो बहुत आसानी से आप एक्सरसाइज करना सीख जाएंगे। लोग कहते हैं ना कि हमें एक्सरसाइज करना नहीं आता, आप शुरुआत कीजिए धीरे धीरे। शुरुआत में थोड़ी गलती होती है हर किसी से, बट अगर आप कोई चीज़ रेगुलर करते हैं, सीरियस होकर करते हैं, तो आप उसकी टेक्निक भी सीख जाते हैं और फिर सही से फॉलो करने लग जाते हैं। बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है बेली, Side, थाई और हिप फैट को कम करने के लिए। आगे जा रहे हैं तो सांस छोड़ना है, पीछे आएंगे सांस लेना है।
अब चलिए नेक्स्ट एक्सरसाइज पे चलते हैं। तो इसी पोजीशन से आपको ऐसे लेट जाना है, दोनों हाथ साइड पे, एल्बो पे सारा वेट देना है, पैर इस तरह से ऊपर उठा लीजिए। अब इस तरह से आगे लेकर आना है, दोनों पैर को ओपन, फिर से क्लोज, ओपन, इस तरह से फॉलो कीजिए। अभी तक आपकी बॉडी जो है वो गर्म हो चुकी होगी अच्छे से तीन एक्सरसाइज के बाद। तो अब थोड़ा सा अपना रज़ाई से पैर बाहर निकालिए और इस तरह से ये वाली एक्सरसाइज को फॉलो कर लीजिए। ज़्यादा देर नहीं करने मैं आपको बोलूँगी, बस टेन काउंट तक फॉलो कीजिए, ठीक है। दस बार आपको करना है। बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है, बेली फैट को ना एकदम पिघला कर रख देगा पूरा। जो मतलब इस एक्सरसाइज से इफेक्ट है वो आपके बेली के मसल्स के ऊपर आता है। बस ये ध्यान रखिए कि सांस कैसे लेना है और छोड़ना है, ये ध्यान रखिए। तो जब दोनों पैर सामने लाएंगे सांस छोड़िए, पैर को फैलाएंगे तो सांस लेना है, ठीक है। इस तरह से आप इसके टेन रेपिटेशन कर लीजिए, बाकी आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपको आसान लगे तो फिफ्टीन रेपिटेशन, ट्वेंटी रेपिटेशन तक भी आप इसको लेके जा सकते हैं। अब आज की लास्ट एक्सरसाइज चलिए कर लेते हैं। दोनों पैर को इस तरह से फैला लेना है, दोनों हाथ को जोड़ लीजिए और जैसे पुराने ज़माने में हम चक्की चलाया करते थे ना, बिल्कुल उसी तरह से इसको कहते हैं चक्की चलासन। इस तरीके की एक्सरसाइज को करके ना पुराने लोग हमेशा फिट रहते थे, लेकिन आजकल तो हर चीज़ के लिए मशीन अवेलेबल है, हमें अपने शरीर से कोई काम करना ही नहीं पड़ता, इसीलिए इतनी सारी बीमारियां भी होती है। लेकिन अगर आप इस तरीके से कुछ जो योगा आसन है, कुछ एक्सरसाइज है, इसको फॉलो करते रहें, अपनी बॉडी का मूवमेंट आपका होता रहेगा ना, तो आपको कोई बीमारियां भी नहीं होंगी, वज़न भी नहीं बढ़ेगा, क्योंकि हमारा शरीर मूव करने के लिए ही बना है। तो इसलिए जितना आप अपने शरीर को हिलाएंगे डुलाएंगे उतना ही ज़्यादा आप खुश रहेंगे, स्ट्रेस फ्री रहेंगे और फिट रहेंगे। तो इसको भी आप thirty times clockwise and thirty time anti clockwise follow कर ले एक मिनट, फिर रेस्ट लेके एक बार और करें, एंड दैट्स इट.
तो आज की सारी ही एक्सरसाइज हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं। इसको आप फॉलो करते रहिए और सर्दियों में भी अपना वजन घटाते रहिए। और अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी है तो ऑफकोर्स वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और भी लोगों के साथ। ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आगे कोई भी मेरी न्यू वीडियो आए तो उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो, क्योंकि ऐसी हेल्थ एंड फिटनेस से रिलेटेड वीडियोस आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलती रहेंगी लगातार। तो thank you so much for watching, take care, lots of love, bye bye.